खेर मक्तम किया जाता है आपका इसकेन यूटूब चैनल पर आज की वीडियो हमारी होगी महा टेट के लिए महा टेट के लिए वीडियो होगी और आज की वीडियो में हम देखेंगे उर्दू का पेपर देख रहे हैं पेपर टू यानि जो सेकंड पेपर भरेंगे उनके लिए अगर फास्ट वाले भी देखना चाहे तो देख सकते हैं आज की वीडियो में हम देखेंगे दोहजार तेरा का पी वाई क्यू यानि प्रेवियस इयर कोशन्स पेपर दोहजार तेरा में किस तरह का कोशन्स पेपर था क्या पूछ गया था महाटेट में अक्सर हमने देखा हैं कि जो पुरानी चीजे हैं वही जएदा से जएदा पूछी जाती हैं उसलिए पी वाई क्यों पे आपका ज्यादी तवज्य होनी चाहिए देखेंगे आप रोजाना यहाँ पर देखेंगे तो आपको खुद लगेंगा कि पिछले पेपर में तो चेंजेस करकर वही सारी चीज़े पूछी गई है जितने भी महा टेट के अब तक के पेपर हुए है उसमें सिर्फ थोड़ी भोज चेंजेस करके वही एज़ी टी इस पेपर पूछे गए है तकरीबन तकरीबन सवालात आपको मिल जाएंगे पी वाई क्यों से तो आईए शुरू करते हैं आज की वीडियो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ले और पाजू बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को मिलेगा तो यहाँ पर एक इक इकटिवास दिया है और इस इकटिवास में आपको करना है 31 से 34 तक के सवालाथ हल और इकटिवास से तो हमारे सभी कोशन्स बनते हैं यहां से इतना इकटिवास करने पर जियादा तवच्चे देने की जरूरत नहीं है फिर भी हम आज की वीडियो में यहां पे अक्तिबास देख लेंगे कुल तीस सवालाद देखेंगे इंशाला आज की वीडियो में और ये अर्दू से ही देखेंगे हम अक्तिबास देख लेते हैं देखें शेख चिली ऐसे शखस को कहते हैं जो दूर दरास के मनसुबे बांदे ये एक फर्जी शक्स लोगों ने घड़ लिया है और इस किसम के तमाम बाते जो दूर दरास कार मनसुबों और तजवीजों से तालुख रखती हैं इनके नाम के साथ चिपका दी हैं मसलन कहते हैं कि शेख चिली को एक शक्स ने मजदूरी पर लगाया एक टोकरी में शीशे के आलाद भरकर इनको दीए कि फुला जगा उस टोकरी को पहुँचा दो शेख चिली ने रास्ते में एक जगा टोकरी को अलग रख कर सोचना शुरू कर दिया देखिए क्या क्या सोचता है ये आज जो मजदूरी मुझे उसूल होगी इससे एक मुर्गा और एक मुर्गी खरी दूँगा मुर्गी को अंडो पर बिठाऊंगा और इससे बहुत से बच्चे हासिल होगी जब बहुत सी मुर्गया हो जाएंगी तो उनको बेच कर एक बक्री और एक बक्रा खरी देऊंगा और उसकी नसल को बढ़ाऊंगा बक्रियों का गल्ला जब बढ़ जाएंगा तो इसको फरुख्त करकर गाये लूँगा गाये की नसल इसी तरह तरकी करेगी गायों का गल्ला बेच कर भैस लूँगा जब बहुत सी भैसे हो जाएंगी तो उनकी तिजारत से अमीर वकबीर हो जाओंगा एक बड़े घराने में शादी करूंगा बीवी ऐसी तलाश करूंगा जो हसीन हो मैं उसको अपने खाबों में रखूंगा अगर वो ना परमानी करे तो कमर पर जोर से लाद जड़ूंग शेख चिली इस वक्त घुसे में थे ख्याली बीवी की जगा आप की लाद टोकरे पर पड़ी और तमाम शेशे चूर चूर हो गए तो ये शेख चिली का इकतिबास दिया है और हमने अक्सर इस तरह की कहानी सुनी है तो यहाँ पर आ जाते हैं सवालात किस तरह से पूछे ह तो पहला सवाल है शेख चिली किसे कहते हैं एक है जोट बोलने वाले शक्स को दो है अपनी तारी खुद करने वाला शक्स तीन है दूर दरास के मनसुबे बांदने वाला शक्स तो आंसर होगा हमारा सी शेख चिली किसे कहेंगे दूर दरास के मनसुबे बांदने वाला शे एक चिली को कैसी वीवी की तलाश थी एक है सलिखा मन, दो है नफासत पसंद, तीन है हसीन तो यही आफशन हमारा दुरूस्त होगा यानि इसे जरूरत थी एक हसीन वीवी की इसी तरह 33 सवाल है यहाँ पर जैल की जोड़ियों में से मुतज़ाद अलफास की सही जोड़ियां बनाएं देखिए मुतज़ाद यानि ऐसे अलफास जो एक दूसरे की जीद हो उसे बोलेंगे हम मुतज़ाद अलफास अमीर और कबीर ये मुतज़ाद अलफास नहीं है हम्मानी बो है हसीन और जमिल भी नहीं है तो इसलिए एक दो तीन कट हो जाएंगा फिर देखें यहां पर खरीद और फरुखत यह एक दूसरे की क्या है अपोजिट अलपाज है खरीदना और फरुखत करना तो इसका राइट आंसर दो होगा इसी तरह चोहतीसवा सवाल है यहां पर जुमला मुकमल कीजिए जब बहुत सी भैंसे हो जाएंगी तो शेह पर इनको बेचकर बकरा और बकरी खरीदूँगा यह तो गलत हो जाएगा इनकी तिजारत से अमिर कबीर हो जाओंगा तो यह बिल्कुल बाइट दुरुस्ट है इसका राइट आप्शन्स होगा दो इसी तरह यहां पर पहतीसवा सवाल है जमाना पैच्छाना है हम शाम को नदी के किनारे जाया करते थे तो यह जमाना माजी एहतिमामी है या फिर दो है जमाना माजी तमनाई है तीन है यहाँ पे जमाना माजी शर्तिया है या फिर चार है जमाना माजी इस्तंबी है तो देखें इसमें यहाँ पे हम शाम को नदी की किनारे जाया करते थे तो यह होगा हमारा जमाना इस्तंबी यह अक्सर यहां से जमानों से कोशन्स पनते हैं आपको गिरामर में यह समाने देखने होगे हमने कुछ वीडियो यहां पर अपलोट की है गिरामर के तालुक से अगर आप चाहे तो उसे देख सकते हैं इसके बाद है च्छतिसवा सवाल यहां पर है यादगारे कालिप ये सवा हैं किस की तस्नीफ है तो ये उम्री है जो अलताफ हुसेन हाली ने किस पर लिखी थी यादगार पर लिखी हुई किताब है किस ने लिखी थी तो ये अलताफ हुसेन हाली तो आंसर होगा इसका दो इसी तरह यहां पे 37 वा सवाल है उर्दू का पहला सफर नामा कौन सा है ए है यहां पे लेक है फसाना अजाइब यह तो पहले फसाना अजाइब नहीं है यह दासतान है यह याद रखे आव इसके अलावा अजाइबात и फरंग यह क्या है ऐसर नामा है और ये सफर नामा है कंबल फरोश कुछ इस तरह का नाम है वो देखें इसके बाद है तीसरा वादिये नील में बेजदिन और गिर्दे सफर तो इसका राइट आंसर होगा उर्दू का पहला सफर नामा है अजाएबाति फरंग इसके बाद है अबुल फाकिर जैनुल आबिदीन अब्दुल कलाम की वलादत कभू हुई ये बताना तो अक्टोबर 1937 में या फिर 14 नौंबर 1931 में या फिर 3 है 15 अक्टोबर 1931 में 4 है 5 सिप्टेंबर 1931 में तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पे 15 अक्टोबर 1931 में इनकी क्या है पैदाईश वलादत हुई पैदाईश हुई इसी तरह बारत की मशायकीन ने किर्केट खिलाडी नवाब मनसूर अली का पिटोदी को किस किताब से नवाजा है ए है यहाँ पे सर दो है टाइगर तीन है अरजून और चार है मास्टर ब्लास्टर तो यहाँ पे आंसर होगा टाइगर इसके बाद आगे पढ़ेंगे हम यहाँ पे चालिसवा सवाल है मतबख से क्या मुराद है तो इसका बाला एक खाना दिवान खाना जनान खाना या फिर बार्ची खाना तो बार्ची खाना इसका राइट आंसर होगा चालिस का चार तरसलीन का वाहिद क्या है एह तरसी मुतरसल इरसाल मरसल तो इसका राइट आंसर होगा फोटी वन का दो इसके बाद आगे पढ़ेंगे फरकत का जिद क्या है जिद बोलना है फरकत की 42 सवाल होगा कलकश्ट फराकत फर्सद या खुर्बत फरखत का होगी यहाँ पर खर्बत इस जुल्नूरीन किसे कहा जाता है हजरत अबुबक्र सिदीग को हजरत अमर को या फिर हजरत अस्मान रजियल्लाह टाला अन्हों को या फिर हजरत अली को तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पे हजरत उस्मान रजियल्लाहुत अन्हों को कहा जाता है जुल नूरे यहाँ पे है 44 कोशन्स दिया हुआ है शेर की एक दिन की जिन्दगी गीदर की 100 साला जिन्दगी से बहतर है यह मशूर कौल किसका है बताना है आपको एक है यहाँ पे बहदूर शाफर दो है टीपो सुल्तान तीन है जहासी की रानी और चार है वाजिद अली शाँ तो यह मशूर कौल कहा था टीपो सुल्तान ने यह शेर की एक दिन की जिन्दगी किदर की सौ साला जिन्दगी से क्या है बहतर है 45 कोशन्स हैं यहाँ पे इसमें एक शेर दिया हुआ है सनत पैचाननी है आपको अदा के सुनते शबीर किसने यू जमाने में किये कितने सलातीन किसने समझा कौन को पानी तल्यमिया, मुबालगा तजा, लफ, वो, नशर तो देखें यहाँ पे तल्यमिया जो होता है जिसमें तारिखी वाखियात का जिक्र होता है उसे कहेंगे हम सनत पैचाननी तल्यमिया यानि जब शायर अपने शेर में किसी तारिखी वाखियात को पैच करता है या फिर बताता है तो वो होगा सनति तल्यमिया तो यहाँ पे तारिखी वाखियात का ही जिकर है तो इसलिए आपशन हमारा होगा तल्यमिया उसके बाद है दूसरा मुबालगा मुबालगा यानि किसी बात को बड़ा चड़ा कर पेश करने को हम बोलेंगे मुबालगा यानि जब अपने शायर अपने शेर में किसी बात को बहुत ज़्यादा बड़ा चड़ा कर पेश करता है उसे बोलेंगे हम मुबालगा जैसे या रोशव फिराख में रोया इस कदर कि था पानी आसमान पर कमर कमर इस तरह का एक शेर है जो जिसमें मुबाले का बहुत ज्यादा इस्तिमाल किया गया है मुबाले का बात को बड़ा चड़ा कर पेश किया गया है सनती तजाद अब सनती तजाद क्या होता है तो सनतित तजाद होता है अपोजिट यानि शायर अपने शेर में दो ऐसे अलफाज इस्तिमाल करता है जो एक दूसरे की क्या है जिद हो मुतजाद हो उसे बोलेंगे हम सनतित तजाद एक शेर है जिद शेर है एक दिन मे यंद और राद भर नहीं आती इस तरह का एक शेर है उसमें कया है दिन और राद इस्तिमाल की हैं यहाँ पर फूर जो है लव और नशर इसके तालुक से आप कमेंट बॉक्स में बताएं इसके बाद है 46 में है दर जजेल में किस लफस के बाद दान लगाने से वो बामायमी लाहिका बन जाता है तो आपको लाहिके और साबिके भी देखने होगे यानि जो बाद में आते बाद में लगते उसे बोलते हम लाहिका बाद में लगा कर बनाया जाता और साबिक लगाया जाता जैसे बादब बानसीब इस तरह से और लाइके में देखें यहाँ पे दिवा है इंशा गुल और ये अकल जरूरत तो यहाँ पे दान दिवा है तो आप यहाँ पे गुल दान कर सकते से खान दान कर सकते पान दान कर सकते इस तरह से यानि या आखिर में लगाया जाता है लाहिके यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है कि लाहिके यानि आखिर में लगाया ने कम और साबिक यानि पहले लगाया जाते हैं उसे बोलेंगे इसके बाद यहाँ पे हैं महावेरे का मतलब लिखी है 47 में हाशे चढ़ना एक है लकीर खीचना दो है नसियत करना तीन है बात को रत करना चार है बात को बढ़ा चढ़ा कर पेश करना 47 का तो इसका हाशे चढ़ाना यानि किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर पेश करना ये इसका महवेरी का मतलब है तो आपको कहवते माहवेरे भी याद करनी होगे इंशेलला इसके तालुख से भी एक वीडियो बनेंगी साबिखे लाहिखे माहवेरे और कहवत उपर भी इसके बाद है 48 कोशन्स है रमूजे औकाफ में इस तरह की निशान को क्या कहा जाता है यहाँ पर यह निशान है इसे क्या कहा जाता है देखे रमूजे औकाफ के तालुख से हमने वीडियो बना ही है प्लेलिस से आप जाकर देख सकते हैं इसे क्या हम बोलेंगे तो यहाँ पर है सकता, वक्वा, खात्मा या फिर राप्ता तो इन सभी के तालुख से डिटेल में बताएवा है यहाँ से एक कोशन्स बनता ही है आप उस वीडियो को जरूर से देखे तो उसे कहा जाता है यहाँ पर 48 कोशन्स में हैं वक्वा इस अलामत को क्या बोलेंगे वक्वा को इसके बाद हैं 49 कोशन्स में हैं खुदा बख्ष औरेंटल लाइबरेरी की शेहर में वाक्या है ए है भुपाल, दो हैं यहाँ पे दहली, तीन है लकनों, और चार है पटना तो इसका राइट आंसर होगा पटना यह लाइबरेरी कहा है, खुदा बख्ष यह पटना में है इसके बाद यहाँ पे हैं 50 कोशन्स में हैं शेहर मुकमल करना है, तो शेहर का एक मिस्रा दिया हुआ है आपको दूसरा मुकमल करना है तुम मेरे पास होते हो गोया तो आप यहाँ पे ए में दियवा है एक में हाथ दिल से जुदा नहीं होता दो है रंज राहत नहीं होता जब कोई दूसरा नहीं होता तो यहाँ पे हैं तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता यह बहुत ही मशूर कॉल है और ये बहुत ही मश्यूर शेयर है और मुमिन का मुमिन का ये भी याद रखे कि किसका है तो मुमिन का मुमिन का शेयर है तुम मेरे पास होती हो गया जब कोई दूसरा नहीं होता और इसी शेयर के बारे में मुमिन का मुमिन के इसी शेयर के बारे में कहा था असदुल्लाख खान गालिब ने कहा था कि तुम ये क्या है शेर मुझे दे दो और मेरा उसके बदले मेरा दिवान ले लो ये बात कही थी अच मुमिन खा मुमिन के शेर के बारे में इसके बाद है कावनवा सवाल वो सुकन जिसमें शायर किसी शेर की तभाई वो बर्बादी का जिकर कर रहा हो उसे क्या कहेंगे यहें उस सिन पे सुकन को क्या कहेंगे जिसमें शायर किसी शेर की तभाई वो बर्बादी का जिकर करता है तो देखे एक है मरसिया मरसिया यानि मरसिया किसे कहेंगे मरसिया वो ऐसी नजम को कहते हैं जिसमें वाक्याते करबला का जिकर हो उसे बोलेंगे मरसिया, हुजिया यानि खसीदा का ही हिस्सा है यह यहां पर किसी की हुजु वयान की जाती है उसे बोलेंगे और शहर आशोब यानि ऐसी नजम झिसमे शायर किया है किसी शायर की तबहाई वो बर्बादी का जिकर करता है उसे बोलते हैं शहर आशूप इसके बाद है चौथा खसीदा खसीदा यानि ऐसी नजम जिसमे शायर किसी की तारिफ िया हुझू बयान करता है उसे कहेंगे हम खसीदा आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा इसके बाद हैं 52 कोशन्स में हैं नशर की वो सिन्फ जिसमें शायर किसी शक्स के नकुश इस तरहा उभारे जाए के इसके खोविया और कामिया उजागर हो जाए और खारी के सामने एक जीती जागती तस्वीर आजाए उसे क्या कहते हैं तो यहां पे है उसे क्या कहा जाता है देखें ऐसी सन्फ जिसमें शायर किसी की शक्सियत के को उभारता है और उसके साथ में कामिया और खोवियों को भी उजागर करता है ऐसा उजागर करता है कि जो पढ़ने वाला है उसके सामने क्या है एक जीती चाकती तस्वीर पेश हो जाती है उसे क्या कहते है पूछा तो यहां पे है नाविल नाविल उसे नहीं कहा जाता दूसरा अफसाना भी उसे नहीं कहा जाता सफर नामा जो सफर की रूदाद होती है उसे बोलेंगे ये भी नहीं होगा अब बच गया हमारे पास four options इसी नजम को क्या है हम खाका कहते हैं जिसमें शायर क्या है उने खाका लिखा है उसके खौवियों और खामियों को उजागर करकर खारी के सामने पेश कर देता है इसे बोलते हैं काका के बाद है 53 questions में हैं खुश दामन की तस्कीर पहचानी है देखें तिरपनवा सवाल है यहां पे पुछा है खुश दामन की तस्कीर पहचाना है तो एक है खुश दामन दो है काविन तीन है कुसूर और चार है हम जुल्ब तो यहां पे इसका right options होगा यहां पे इसके बाद है 54 questions किसी शेर के दोनों मिस्रों में रुकन फौलन के आठ बार तकरार से बनने वाली बहर को क्या कहते हैं यह बताना यहां पे देखें बहर पूछी हुई है आठ बार की फौलन फौलन आता उसे क्या बोलेंगे जो आठ बार की तकरार उसे बनती है उस बहर को क्या बोलेंगे यह पूछ रहा है तो बहर मतकारिब मसम्मन सालिम इसका राइट आंसर यही होगा बहर मतकारिब मसम्मन सालिम यही कहा जाता है इसके बाद है 55 questions में है तनखीद क्या है देखें शायरों के आपकी किताबे भी याद होना चाहिए कि एक किताब किसकी है इनकी किताबे आपको याद करनी ही होगी आपको किताबे याद करने के लिए इस चैनल के जान पैचान में आप यहां से किताबे याद कर सकते हैं क्योंकि आपके S.E.R.T. से ही वीडियो बनी हुई है जो जान पैचान की तालुख से है तो यहां से आपका ये पार्ट कवर हो सकता है अगर आप चाहे तो वीडियो देखना चाहे तो देख सकते हैं योटूप पर अविलेबल है तनकीद क्या है तो ये तनकीद क्या है ये किताब है ये किताब तस्रीफ है किसकी है बताना है एक है अल्म अखबाल दो है खुरतुलाईन है दर तीन है जमील जाल्बी और चार है यहां पे आल अहमद सुरूर तनकीद क्या है ये किताब है आल अहमद सुरूर की इसके बाद हैं यहाँ पे सवाल नमबर च्छपन में हैं दर जजेल में कौन सा मतबादिल जमाना माजी के खिसम नहीं है बताना है च्छपन में सवाल में हैं माजी के खिसम नहीं है बताना है एक है माजी करीब माजी बैड और माजी तमाम तो इसका right answer होगा माजी तमाम ये किए हैं जमाने की खिस्म नहीं है इसके बाद यहाँ पर हैं नजम दी हुई है 57-60 तक आपको नजम पर मुझतमील सवालाद दिये होगे तो इसमें आपको 57-60 तक तक के सवालाद नजम पर मुझतमील करने होगे तो नजम पढ़ ले आप या फिर सबसे अच्छा कर सकते हैं पहले नजम पढ़कर सवलाद हल कर सकते हैं या फिर पहले सवलाद और उसके आउशन्स पढ़कर नजम पढ़ सकते हैं कोई भी तरहा से पढ़ सकते हैं तो यहाँ पे देखें, करते हैं मुसाफिर को महबत से इशारे, ऐ वादिये गंगा तेरे शादाब नजारे, यह बिखरे हुए फूल, यह बिखरे हुए तारे, कुश्वों से महकते हुए देरिया किनारे, यहाँ पे एक नजम दी हुई है और यह नजम के तालुख से ही सव तो सवाल देख लिए, यहाँ पे मुसाफिर को महबत के इशारे कौन करता हैं, शादाब के नजारे, खौविदा नजारे, यह बेश्ताब, शरारे, यह परी खाने, तो यहाँ पे मुसाफिर को महबत के इशारे कौन करता हैं, तो यहाँ पे करता हैं शादाब के नजारे, आई वादिये गंगा तेरे शादाब के नजारे तो शादाब के नजारे हो गए इसका राइट आंसर इसके बाद है अठावनवा सवाल तीसरे बंद में साहिल को किस से मिसाल दे गई है गौबिदा नजारे से बेताब तारे से या बिखरे होई तारे से या शादाब नजारे से तो देखे तीसरे तो इसका राइट आंसर यहां पे होगा अठावन का गौबिदा नजारे इसके बाद है उनसाठ का सवाल है यहां पे उनसाठ में दिया हुआ है कशाने से क्या मुराद है ये बतान चोटे घर तमन्ना वा अफसोस का कल्मा ये प्याला ये फिर हवेली चौथा हवेली तो इसका राइट आप्शन्स होगा यहाँ पे चोटे घर कशाने से मुराद क्या है तो ये चोटे घर है आखरी सवाल है यहां पे साटवा सवाल है जैल के मुतबादिल में सही वाहिद और ज़मा के जोड़ी बताना है तो वाहिद जमा भी आएंगा आपका साबिख लाहिखए आएंगे इसके बाद यहांपे कहावते आएंगी और इसके बाद हैं महावेरे रामर में जमाने भी देखने होगे तो यहाँ पे होगा खर यहाँ पे दिया हो जुल्ण सित्म राइपो husband पलक इफलाग तो इसका राइट आनसर होगा वाहध और जमा पलक इफलाग इसका राइट आनसर होगा यहाँ से शुरू होता है हमारा CDP और इसको हम इंशालला कल की वीडियो में देखेंगे CDP के तो अभी के लिए इतना है फिर मिलेंगे इसी चैनल की किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए खुदा हफिस